इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि low cost material for construction हम कैसे एग्रीकल्चर waste से ऑब्टेन करते हैं और उसे हम एक यूज़फुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लिए यूज़ करते हैं। प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि लो कॉस्ट मटेरियल्स क्या होते हैं और कैसे आप इंडस्ट्रियल waste को कन्वर्ट करते हैं और उसको भी आप क्या करते हैं एज अ यूज़फुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करके हम उसे कंस्ट्रक्शन में यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एग्रीकल्चर waste जो होते हैं उसको हम बिल्डिंग में एज अ बिल्डिंग मटेरियल हम कैसे कन्वर्ट करके यूज़ कर सकते हैं। ये बोलता है कि एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से आपके बहुत सारे जो waste हैं वो जनरेट होते हैं और ये एक दूसरा सोर्स है आपका एनवायरनमेंट पोल्यूशन का और सोशल प्रॉब्लम का, क्योंकि कंटिन्यूअस आपका ह्यूज अमाउंट में क्या हो रहा है, waste इकट्ठा होते जाता है लैंड पे, जो कि आपका पोल्यूशन कॉज करता है आपके एनवायरनमेंट का और आपका जो सोशल प्रॉब्लम्स है उनके लिए भी ये मेजरली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो कैसे इन्हें हम रिड्यूस करके एक यूज़फुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं उसके बारे में हम इस स्ट्रक्चर आपके लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो ये बोलता है जैसे कि आपका राइस हस्क हो गया, बनाना लीव्स हो गया, केले के पत्ते हो गए, बैम्बू लीव्स मतलब बांस का जो पेड़ होता है उसके जो लीव्स होते हैं, और आपका बैग ऐश ऐश, ये क्या होता है कि आ, आपका जो आ, गन्ने का जो आ, जब हम उसमें से जूस निकाल लेते हैं तो आपका क्या बचता है, ड्राई waste बचता है। तो उसको आप कैसे इनको यूज़फुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करके इन्हें एज अ बिल्डिंग मटेरियल आप यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये बताता है कि जो राइस हस्क होता है, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, भूसा बोलते हैं, धान का भूसा बोलते हैं, तो ये होता है आपका क्या, राइस हस्क। ये बोलता है कि राइस हस्क में आपको जनरली हम कंक्रीट बनाने के लिए यूज़ करते हैं, और क्योंकि इसे इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि राइस हस्क में आपका सीमेंटिंग प्रॉपर्टीज़ प्रेजेंट होती हैं। तो ये बोल सकते हो आप कि राइस हस्क आपका जनरेट होता है राइस मिलिंग प्रोसेस से, जहाँ पे आपको राइस को क्या किया जाता है, जहाँ पे राइस का प्रोसेसिंग किया जाता है, तो उस दौरान एज अ बाय प्रोडक्ट आपका जो मिल है वहाँ पे ये आपको ऑब्टेन्ड होगा, जिसमें आपका इस मिलिंग प्रोसेस के दौरान 75 जो 78 परसेंट होता है वो आपका राइस रहता है, ब्रोकन राइस रहेगा या फिर ब्रैन जिसको हम चोकर भी बोलते हैं, और जो बाकी बचा हुआ 22 परसेंट होता है वो होता है आपका हस्क। ये जो हस्क होता है इनमें ही आपका सीमेंटिंग प्रॉपर्टीज़ प्रेजेंट होती हैं, जिन्हें हम कंक्रीट बनाने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये बोलता है कि कुछ क्वांटिटीज़ में राइस हस्क को बर्न कर दिया जाता है और एनवायरनमेंट को क्या होता है, इससे पोल्यूशन होता है। तो इसको एलिमिनेट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको हम यूज़ कर सकते हैं for as a building materials.
अब आगे ये बोल रहा है कि राइस हस्क में आपका ये जो आपको इमेज दिख रहा है, इसे ही हम क्या कहते हैं, राइस हस्क कहते हैं। अब ये बोलता है कि जो आपका राइस हस्क में सीमेंटिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इस वजह से हम इसे क्या करते हैं, ऑर्डिनरी कंक्रीट बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं और सीमेंट की जगह कुछ परसेंट में हम राइस हस्क को भी यूज़ कर सकते हैं। पॉलीमर कंक्रीट में भी राइस हस्क को आपका यूज़ किया जाता है एज अ फिलर मटेरियल। तो ये डिफरेंट टाइप ऑफ आपका कंक्रीट्स बनाने के लिए भी आप क्या कर सकते हैं, राइस हस्क का यूज़ कर सकते हैं। Next second one is banana leaves ashes. ये आपको दिख रहा है इमेज, ये होता है आपका बनाना लीव्स। जब ये आपका क्या हो जाता है, एक टाइम के बाद बहुत ह्यूज क्वांटिटी में आपका लीव्स है, तो ये क्या होता है आपका एक समय के बाद ये ख़राब हो जाते हैं, तो ये एज अ waste ही वहाँ पे लैंड में आपको मिलेगा। तो इसको भी क्या करना है हमको, इसका इसको हम ड्राई करके धूप में सुखा के इसको हम क्या कर सकते हैं, बर्न कर सकते हैं। जब आप जला दोगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ऐश में। और इस जो ऐश, ये जो आपको ऐश ऑब्टेन्ड होगा, इसमें प्रेजेंट होता है आपका पोजोलैनिक प्रॉपर्टीज़, जो कि आपका एक इंपॉर्टेंट क्वालिटी होता है एज अ सीमेंट बनाने के लिए। तो ये बोल सकते हो आप कि जो बनाना लीफ का ऐश होता है उसको कंक्रीट और मोटर बनाने के लिए यूज़ किया जाता है और बहुत सारे यूज़फुल भी या फिर ये एडवांटेजेस प्रोवाइड हमको करता है, जैसे कि reduction of cost of building material, क्योंकि आप अगर सीमेंट ही पूरा यूज़ कर रहे हैं और uh, तो उसका आपका कॉस्टिंग अलग आएगा। अब अगर आप कुछ परसेंट में सीमेंट ऐड कर रहे हैं और कुछ परसेंट में इस waste ऐश को आप यूज़ कर रहे हैं तो आप उतना सीमेंट बचा लेंगे। तो ये क्या कर देगा, आपका building मटेरियल का जो कॉस्ट है उसको रिड्यूस करने में हेल्प करेगा। और ये जो ह्यूज अमाउंट में, क्योंकि ये एक waste है तो आपके लैंड में ह्यूज अमाउंट में इकट्ठा हो जाता है, तो अगर आप इसे एक यूज़फुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो आप क्या कर रहे हैं, एनवायरनमेंट को भी पॉल्यूट होने से बचा ले रहे हैं। नेक्स्ट है आपका क्या, बैम्बू लीव्स। अब बैम्बू लीफ क्या होता है, ये जो आपका बांस है, एक तो इसका बहुत एडवांटेज ये होता है building मटेरियल में कि जो बैम्बू होते हैं उसको हम यूज़ करते हैं ड्यूरिंग फोम वर्क प्रोसेस, जहाँ पे आप बांस का इस्तेमाल करते हैं स्ट्रक्चर को आपका कास्टिंग के दौरान सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। तो आपका बैम्बू ऑलरेडी एक यूज़फुल building मटेरियल है जो कि कंस्ट्रक्शन के दौरान यूज़ होता है। सेकेंड होता है क्या, इस बैम्बू के जो लीव्स होते हैं उन्हें, उनमें क्या होता है, ये एक्सपेरिमेंटली एनालाइज किया गया है कि इनमें पोजोलैनिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिन्हें सीमेंट बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो इस पे जो है बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं, टेस्ट किया गया है, तो उस टेस्ट से ये रिजल्ट शो करता है कि बैम्बू लीव में 78.7% आपका प्रेजेंट होता है एस आई ओ टू, जो कि एक रिएक्टिव पोजोलोना है एज़ कंपेयर टू आपका सिलिका फ्यूम्स। तो इसे भी आप बैम्बू लीव को क्या है आपका, ये भी एक वेस्ट से आप क्या कर रहे हैं, सीमेंट बनाते हैं, तो इससे आप क्या कर रहे हैं, कॉस्ट को बिल्डिंग मटेरियल का रिड्यूस कर देते हैं। नेक्स्ट है आपका बैग ऐश। ये बोलता है कि बैग ऐश मतलब ये जो गन्ने का जो छिलका होता है ये आपको ह्यूज अमाउंट में कहाँ ऑब्टेन्ड होगा, जहाँ पे शुगर की फैक्ट्री होगी, तो ये वहाँ पे आपको ह्यूज अमाउंट में ऑब्टेन्ड होगा और ये भी एक वेस्ट है। तो इसे आपको ड्राई करना है, ड्राई करने के बाद क्या करना है, इसको बर्न करना है, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपका ऐश में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस ऐश को हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, क्योंकि इसमें इसका यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं, ब्लेंडेड सीमेंट बना सकते हैं। अब ब्लेंडेड सीमेंट क्या होता है, जब आप ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के साथ कुछ अमाउंट में एक्स्ट्रा एडमिक्सचर्स ऐड करते हैं, जैसे कि आपका सिलिका फ्यूम्स हो गया, राइस हस्क हो गया, या फिर आपका फ्लाई ऐश हो गया, स्लैग हो गया, तो ये आपका कहलाता है क्या, ब्लेंडेड सीमेंट। तो ये बोल रहा है कि इसमें आप ब्लेंडेड सीमेंट बनाने के लिए आप बैग ऐश को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जब आप इसको जलाओगे तो आपको इसका जो प्रोडक्ट मिलेगा वो ऐश मिलेगा और इस ऐश को कुछ परसेंटेज में आप ओपीसी के साथ मिक्स कर सकते हैं, तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा वो कहलाएगा आपका ब्लेंडेड पोर्टलैंड सीमेंट, जो आपका एक यूज़फुल बिल्डिंग मटेरियल होता है, जो डिपेंड करता है कौन से कंडीशन पे आपको यूज़ करना है, उसके अकॉर्डिंग आप क्या करते हैं, इसे कंस्ट्रक्शन में यूज़ करते हैं। तो ये सारे जो हैं आपके एग्रीकल्चर वेस्ट हैं, और भी होते हैं, अभी आपको ये चार बताया गया है जो कि आपका मेजरली आपका यूज़ होता है फॉर बिल्डिंग मटेरियल वर्क। और इससे आप ये सीख रहे हैं कि कैसे आप वेस्ट को, को क्या कर रहे हैं, एक यूज़फुल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करके एनवायरनमेंट को भी पॉल्यूट होने से बचा रहे हैं। Thank you.